हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो आज आपके साथ मैं एक trading setup शेयर करना चाहता हूं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जो भी आप ट्रेडिंग ऐप यूज़ करते हो उसके जो इंडिकेटर सेक्शन में उसमें आपको जाना है। तो पहले मैं आपको उस पर क्लिक कर देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए साथ के साथ में। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है R S I. R S I होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, तो आपको नज़र आने लगे उस पर आपको क्लिक करना है। दूसरा आपको यहाँ पे सर्च लगाना है, इसको कट कर देना। दूसरा सर्च लगाना आपको vwap, तो vwap पे आप इसमें क्लिक कर देना। तो दोनों सेक्शन में आप दोनों ही इंडिकेटर यहाँ पे आपको नज़र आने लगे हैं। तब मैं आपको कुछ सेटिंग्स इसमें चेंज कर रहा हूँ, तो आप उनको थोड़ा ध्यान देना। तो पहला जो सेटिंग्स मैं चेंज कर रहा हूँ यहाँ पे देखना थोड़ा, तो मैं इसमें सेटिंग को चेंज करता हूँ। पहला इसमें जो आपको 70 नज़र आएगा उसको मैं कर देता हूँ 60। दूसरा जो यहाँ पे 30 नज़र आता है वहाँ पे मैं कर देता हूँ 40। अब कुछ चीज़ें मैं अपने लिए चेंज कर रहा हूँ, क्योंकि मैं ब्लैक थीम यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें वाइट आपको अच्छे से नज़र आएगा, तो वो आपकी करने की आवश्यकता नहीं है। तो मैं इनको वाइट कर देता हूँ। यहाँ पे इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देते हैं। इन लाइनों को जो नज़र आ रही है यहाँ पे इसको भी वाइट कर देते हैं, ऐसा वाला वाइट कर देते हैं। उसके बाद इसको भी मैं वाइट कर देता हूँ और यहाँ पे हो गया, ये हो गया। ओके, सो अब इसको जो vwap है इसका भी मैं कुछ अपने लिए चेंज कर रहा हूँ, आपको आवश्यकता नहीं है, ताकि आपको कुछ नज़र आ जाए अच्छी से, तो वो मैं तो ये अपना ट्रेडिंग सिस्टम हो गया। मैंने क्या क्या किया है, केवल rsi की जो सेटिंग्स है उनको चेंज किया है। जो ये आपको ये लाइन नज़र आ रही है हॉरिजॉन्टल, इसको मैंने 60 एंड 40 कर दिया है। नॉर्मली ये क्या होती है, 70 और 30 होती है। तो अगर आपको ये 60 या 40 आपको ऑलरेडी मिली हुई है तो आपको उसमें चेंज करने की भी आवश्यकता नहीं है। और अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता है तो थोड़ा रिवाइंड कर लीजिए। अब आगे चलते हैं कि हम इस पर ट्रेड कैसे कर सकते हैं। <clears throat> आगे बढ़ने से पहले सेटअप के कुछ रूल्स वगैरह हैं वो देख लो आप। तो आपको जो फर्स्ट 3 कैंडल होंगी जो मार्केट की, उसमें आपको ट्रेड नहीं करना है। दूसरा जो आपका ट्रेड का टाइमिंग होगा वो 11 और 11:30 से पहले पहले जितना होगा उतना ही आपके प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। और फाइनल आपके लिए क्या रहेगा, आपको ट्रेड पर डे आपको एक ही ट्रेड करना है, उससे ज़्यादा ट्रेड नहीं लेनी है। चाहे आपको setup 10 ट्रेड दे, 20 ट्रेड दे, 30 ट्रेड दे, नो मैटर, आपको केवल एक ही ट्रेड करनी है और यही आप में डिसिप्लिन बनाएगा धीरे धीरे। तो आगे देखते हैं सेटअप में हम कैसे ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पे हम इंट्राडे में ट्रेड कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। इसमें आपको क्या करना होगा, पहले देखना होगा कि rsi में पहली बार कहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है। तो देखिए ब्रेकआउट कैसे कंसीडर करना है, या तो ये अपसाइड से डाउन साइड जाए, तो थोड़ा ये स्मॉल कर देता हूँ मैं, इसको डिलीट कर देता हूँ, ये कर लेता हूँ। तो ये कंसीडर कैसे करेंगे, जब ये अप साइड से डाउन साइड जाए या अप साइड से, सॉरी डाउन साइड से अप साइड जाए, तो दोनों ही कंडीशन में ब्रेकआउट होगा। या क्या कर सकते हो आप, ये मिडल में चल रहा होगा और फिर अप साइड जाए, या मिडल में चल रहा होगा ये डाउन साइड जाए। तो इन चार तरीकों से आप इसमें ब्रेकआउट कंसीडर या ब्रेकडाउन कंसीडर कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या देखना है, आपको देखना है ब्रेकआउट कैसा होना चाहिए, वो भी देख लेते हैं थोड़ा <clears throat> क्योंकि उसमें कन्फ्यूजन रह जाए फिर प्रॉब्लम होगी। ब्रेकआउट कैसा होना चाहिए, ऐसा ब्रेकआउट होना चाहिए जो क्लियर नजर आए, ऐसा ब्रेकआउट नहीं होना चाहिए जो जस्ट टच कर रहा हो। टच करने वाले को हम कंफर्म नहीं करेंगे क्योंकि वो हमें पता नहीं चलेगा कभी वो ब्रेकआउट होगा कभी नहीं होगा। तो ऐसा आपको नहीं कंसीडर करना है। प्रॉपर आपको आंखों से नज़र आए, अंदाज़ा ना लगाना पड़े ब्रेकआउट हुआ है या नहीं हुआ, तो उसको हम ब्रेकआउट कंसीडर करेंगे। उसके बाद हम हमें और क्या देखना है, हमें देखना है vwap की वैल्यू क्या है। तो हमें क्या करना है, पहली बार तो ये देखना है कि rsi में कब और कहाँ पहली बार ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो रहा है। जब rsi में ब्रेकडाउन हो जाए तब आपको rsi का कुछ लेना देना रहेगा नहीं, फिर आपको केवल चार्ट में देखना है। चार्ट में आपको क्या देखना है, चार्ट में ये देखना है कि फर्स्ट थ्री कैंडल क्या फॉर्मेशन हो चुकी है। मान लेते हैं कि पहले ही ये rsi ने ब्रेकआउट दे दिया तो आपको फर्स्ट थ्री कैंडल में ट्रेड नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो जाए मार्केट में, आपको कितना ही सेंटीमेंट आपका पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, तो आपको ट्रेड नहीं करना है। ट्रेड कब लेना है, आपको vwap की वैल्यू देखनी है। आपको vwap की वैल्यू कहाँ नजर आएगी, ये देखिए जस्ट इसके सामने आए आपको नजर आएगी vwap की वैल्यू। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे vwap की वैल्यू देखनी है। जब आपकी नेक्स्ट कैंडल बनेगी, फोर्थ कैंडल बनेगी, जस्ट इस एग्जांपल के लिए उठा लेते हैं, तो जब आपको यहाँ पे कर्सर ले आना है तो वहाँ पे vwap की वैल्यू आपको नज़र आएगी। क्या नज़र आ रही है, one one seven nine point five four. तो इसमें आपको जस्ट कुछ पॉइंट ऐड कर देने अपनी तरफ से। मैं यहाँ पे पॉइंट फाइव ऐड करूँगा, यानी मैं यहाँ पे वन वन सेवन नाइन से ट्रेड ना करके वन वन एट जीरो पे ट्रेड करूँगा, ताकि मुझे थोड़ा सा कंफर्म हो जाए कि vwap के ऊपर प्राइस चला गया है। फिर मैं ट्रेड को यहाँ पे इनिशिएट करूँगा बाइंग साइड की, और यहाँ पे मैं रिस्क रिवार्ड कितना रख रहा हूँ, वन बाई टू का मैं रिस्क रिवार्ड रख रहा हूँ, यानी मैं स्टॉप लॉस यहाँ पे रखूँगा यहाँ पे फाइव रुपये का, टारगेट रखूँगा यहाँ पे मैं टेन रुपये का। तो मैं one by two risk reward manage करते हुए यहाँ पे चलूँगा ताकि मुझे ओवरऑल प्रॉफिट मिले, अगर कुछ लॉस वगैरह भी हो मुझे तो। तो मैं वन बाई टू यहाँ पे रिस्क रिवार्ड रखूँगा। <clears throat> तो आपको सेटअप समझ में आ गया होगा। बाइंग कम करना है ब्रेकआउट होने पे, और दूसरा थ्री कैंडल को आपको छोड़ देना है। उसके बाद vwap की वैल्यू देखनी है, उसमें अपने अकॉर्डिंग पॉइंट ऐड कर देने हैं। फिर आपको मैं टाटा स्टील में यूज़ कर रहा हूँ, ये स्टॉक है तो इसमें वन वन एट थ्री इसका वैल्यू है, तो इसलिए मैं इसका फाइव रुपये का स्टॉप लॉस रख रहा हूँ। मैं फोर फोर रुपये का भी यूज़ कर सकता हूँ इसमें, लेकिन थोड़ा सा क्या है कि आपके लिए मैं फाइव रुपये का रख रहा हूँ, टेन रुपये का मैं टारगेट रख रहा हूँ। <clears throat> तो यहाँ पे अगर आप ट्रेड लेते तो <clears throat> आपको बहुत ही ईजी यहाँ पे टेन रुपये मिल जाता है और आपको कोई ज़्यादा इसमें कोई प्राइस एक्शन रीड करने की आवश्यकता नहीं थी और दूसरा कुछ चीज़ें देखने की आवश्यकता नहीं थी, मार्केट में क्या चल रहा है वो नहीं देखने की आवश्यकता थी। केवल आपको अपने इंडिकेटर पे बिलीव होना चाहिए, अपने सिस्टम पे बिलीव होना चाहिए, आप उस पर ट्रेड कर सकते थे। तो थोड़ा इसमें कुछ और भी बातें रहती है तो उसको धीरे धीरे मैं आपको और बता देता हूँ। साथ के साथ में हम क्या करेंगे, बैक टेस्ट भी कर लेंगे। तो मैंने आपको चार फरवरी का तो मैंने बता दिया ट्रेड कैसे करना था आपको। अब तीन फरवरी का देख लेते हैं और ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे वीडियो को क्योंकि उससे आपका फोकस कम हो जाएगा और फिर आप कंसीडर नहीं कर पाओगे हर पॉइंट को। तो मैं चाहता हूँ कि आप मैं एवरी पॉइंट को कैप्चर कर पाओ। तो देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होने पे यहाँ पे प्राइस देखिए यहाँ पे चला गया था, आपको यहाँ पे ट्रेड नहीं करना था। जब vwap के पास आएगा तब आपको ट्रेड लेना था, यहाँ पे ले सकते थे या प्रॉपर vwap के पास आने पे ट्रेड कर सकते थे और आपको एक अच्छा मोमेंटम मिला। आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस नहीं मिलेगा, आप यहाँ पे देख लेना या क्या प्राइस चल रहा है। तो मैं आपके लिए कर्सर ले आता हूँ, आप इसको वीडियो को रोक के देख लेना, यहाँ पे देख लेना कहाँ कैसा कुछ फाइव रुपये का स्टॉप लॉस है और टेन रुपये का टारगेट, टारगेट आपका अचीव हो गया, स्टॉप लॉस देख लेना। अब आगे देख लेते हैं <clears throat> यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे देखिए आपको फर्स्ट थ्री कैंडल को छोड़ देना, ब्रेकआउट देखना है। तो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ ही नहीं, ये इसके अंदर ही चला गया और देखते हैं आगे भी हुआ क्या कभी। तो यहाँ पे 12 बजे के बाद ये ब्रेकडाउन दिया है, तो 12 बजे के बाद का जो ब्रेकडाउन हम कंसीडर नहीं करेंगे। अदरवाइज अगर ये 12 बजे से पहले पहले होता तो हम क्या करते, यहाँ पे सेलिंग की ट्रेड उठा सकते थे, लेकिन ये 12 बजे के बाद हो रहा है तो हम यहाँ पे ट्रेड नहीं करेंगे। तो नेक्स्ट डे चलते हैं। तो यहाँ पे कुछ ट्रेड वगैरह बनानी है हमारा, तो आप इसमें अपने आप बैक टेस्ट कीजिए, देखिए ये सिस्टम कैसा लगता है आपको। और उसके बाद यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे जो ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पे ब्रेक ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पे ट्रेड मिल गया, यहाँ पे नहीं मिला तो यहाँ पे ट्रेड ले लीजिए। मान लेते हैं कि प्राइस अपसाइड चला गया था, vwap के पास नहीं आया, जब तक rsi में कंफर्मेशन हुआ तब तक यहाँ चला गया, उसके बाद यहाँ पे ट्रेड कीजिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पे नहीं हुआ तो बाद में भी आपको एक अच्छा टारगेट मिल गया यहाँ पे भी, तो इसको देखने का कोई फ़ायदा है नहीं। यहाँ पे सेलिंग वगैरह कुछ एंट्री वगैरह मैं छोड़ रहा हूँ क्योंकि देखिए जल्दबाजी में करना पड़ रहा है, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है, फिर मुझे भी पसंद नहीं होता ये चीज़ें ज़्यादा लंबी हो। <clears throat> यहाँ पे ब्रेकआउट होगा, यहाँ पे थ्री कैंडल को आपको छोड़ देना, उसके बाद जहाँ पे भी vwap का प्राइस आए वहाँ पे देख लेना इसके पास आया है क्या, तो मैं थोड़ा सा इसको कंसीडर करना पड़ेगा, अदरवाइज मान लेते हैं यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया, छोड़ो ना इसको, मान लेते हैं स्टॉप लॉस हिट हो गया। वैसे तो आपको फोर कुछ पॉइंट यहाँ पे ऐड करने होंगे तब आपको यहाँ एंट्री मिलेगी और वैसे आपको मिल जाएगा टारगेट, लेकिन मान लेते हैं यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया। वैसे भी हम वन बाई टू का टारगेट रिस्क रिवार्ड रख रहे हैं, कोई चिंता वाली बात है नहीं। उसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया, यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया और ये वाला आपको टारगेट मिल जाएगा। तो देख लो, मैं आप थोड़ा सा जल्दबाजी में कर रहा हूँ, ये थ्री कैंडल को छोड़ देना। उसके बाद यहाँ पे आया प्राइस और एक अच्छा टारगेट मिला, आपको वो अच्छा नहीं मिला, देख लो आप। यहाँ पे one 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 point three zero और यहाँ पे वन वन एट नाइन, चलो यहाँ पे स्टॉप लॉस करते हैं, छोड़ो इसको, स्टॉप लॉस हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो आप, ये वाला सेल वाला देख मुझे चाहिए था, आपको थ्री कैंडल छोड़ देना है। उसके बाद आपको RSI देखना है, ब्रेकडाउन मिला मिला हुआ है क्योंकि अप साइड से आ रहा था, ब्रेकडाउन हो गया। उसके बाद क्या देखना आपको, ये देखो आप, इसको यहाँ पे एंट्री मिलेगी आपको। क्या कैंडल का आप नोट कर लेना, वी vwap की वैल्यू क्या है वन जीरो नाइन जीरो। यहाँ पे देखिए आप ये वाला one zero one one zero nine zero, तो यहाँ पे आपको टारगेट सॉरी यहाँ पे आपको इनिशिएट करना था सेलिंग साइड का स्टॉप लॉस लगाना था इसके फाइव पॉइंट ऊपर, तो वन जीरो नाइन जीरो, तो वन जीरो नाइन फाइव के पॉइंट फाइव जीरो पे आपका स्टॉप लॉस लगता, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस लगता, तो वो आपका हिट हुआ नहीं। एंजॉय कीजिए आप अपना प्रॉफिट और अच्छा आपको प्रॉफिट मिला। तो आपको बैक टेस्ट करना है, कैसा लगा आपको सिस्टम बताना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।